कहानी काफी डरावनी है कि कैसे एक जिंदा डॉल अपने मकसद को पाने के लिए किसी भी हद तक उतर जाएगा। ये डॉल काफी इविल है और उसे किसी को मारते हुए कोई दुख नहीं होता। इस डॉल की रूह से एक औरत बहुत प्यार करती थी, मगर क्या एक औरत का प्यार उसको बदल सकेगा? जानने के लिए मूवी की तरफ चलते हैं। मूवी की शुरुआत एक पुलिस ऑफिसर से होती है जो कि एक बैग को चुरा कर ले जा रहा था। रात का वक्त था और तेज बारिश हो रही थी। पुलिस ऑफिसर को इस बैग के बदले काफी सारे पैसे मिलने वाले थे। वो बैग के अंदर झांक कर देखता ही है कि उसकी गर्दन को कोई पीछे से काट देता है। ये और कोई नहीं बल्कि एक लड़की Tiffany थी। Tiffany के मरे हुए बॉयफ्रेंड की रूह इस डॉल Chucky में थी। बैग में Chucky के डॉल के टूटे हुए टुकड़े थे। Tiffany उसे किसी भी सूरत में वापस लाना चाहती थी क्योंकि वो अपने बॉयफ्रेंड से बहुत प्यार करती थी। घर आकर वो हर टुकड़े को जोड़ देती है और कुछ डॉल के पार्ट से उसे बिल्कुल ठीक कर देती है। Chucky अब काफी डरावना लग रहा था, मगर Tiffany काफी खुश थी क्योंकि उसने Chucky को ठीक कर लिया था। Tiffany Chucky को एक सर्कल में लिटा देती है और मंत्र पढ़ने लग जाती है ताकि Chucky में रूह वापस आ जाए। Tiffany की कोशिश के बावजूद भी Chucky पर कोई असर नहीं पड़ता। Tiffany का एक दोस्त उसके घर आ जाता है तो वो बाहर दरवाजा खोलने चली जाती है। जब वो वापस आती है तो देखती है कि Chucky उधर से गायब है। Tiffany को पता चल चुका था कि अब Chucky जिंदा हो गया है। Tiffany अपने दोस्त को सेड्यूस करके बेड से बांध देती है ताकि वो Chucky को ना देख ले। इतने में Chucky उसके दोस्त के मुंह पर तकिया रख देता है और उसे मार देता है। Tiffany Chucky को जिंदा देखकर काफी खुश हो जाती है क्योंकि Chucky के अंदर उसके बॉयफ्रेंड की रूह थी। वो Chucky से बातें करने लगती है और उसे एक वेडिंग रिंग दिखाती है। वो उसे पूछती है कि क्या तुम्हें ये रिंग याद है? ये मुझे तुम्हारी डेड बॉडी के साथ मिली थी। ये सुनकर Chucky जोर जोर से हंसने लगता है। वो Tiffany से कहता है कि मैं तो तुम्हारे साथ कभी भी शादी नहीं करने वाला था, मैं तो बस तुम्हारे साथ टाइम पास कर रहा था। Tiffany ये सुनकर गुस्सा हो जाती है और Chucky को एक पिंजरे में बंद कर देती है। दूसरी तरफ एक लड़की दिखाई जाती है जिसका नाम जेड था। उसे उसका बॉयफ्रेंड जेसी अपने फ्रेंड के साथ पिक करके एक पार्टी में लेकर जा रहा था। सब गाड़ी में जा रहे थे कि जेड के अंकल जो पुलिस में थे वो इन सबको रोक लेते हैं। वो जेड से कहते हैं कि मैंने तुम्हें कितनी बार इस लड़के को मिलने से मना किया है। वो जेड को वहाँ से घर ले जाता है। जैसे कि दोस्त उससे कहता है कि तुम जेड से भाग कर शादी कर लो। जेसी भी इस बात पर मान जाता है और जेड से भाग के शादी करने का फैसला लेता है। जेसी असल में Tiffany का पड़ोसी था। Tiffany Chucky को अकेला कर एक ब्राइड डॉल ले आती है और उसकी केज में रख देती है। Tiffany शावर लेते हुए टीवी देखने लगती है। Chucky उस ब्राइड डॉल के गले में से रिंग निकाल कर अपने केज को काट देता है। Chucky को Tiffany पे बहुत ज़्यादा गुस्सा था क्योंकि Tiffany ने Chucky को इतनी देर केज में बंद रखा था। वो देखता है कि Tiffany बाथरूम टब में नहा रही थी। वो इस मौके का फ़ायदा उठाता है और टीवी को Tiffany के टब में फेंक देता है, जो पानी से भरा था। टीवी गिरने की वजह से पानी में करंट आ जाता है और Tiffany तड़पते हुए मर जाती है। मगर Chucky को इस बात का कोई गम नहीं था। Chucky उस ब्राइड डॉल को Tiffany की बॉडी के पास ले आता है और मंदिर पढ़ के Tiffany की रूह को डॉल के अंदर डाल देता है। Tiffany अपने आप को एक डॉल में देखकर काफ़ी गुस्सा होती है। Chucky उसे कहता है कि तुम्हें मेरा कहा मानना चाहिए था और अब जैसा मैं कहूँगा तुम्हें वैसा ही करना होगा। वो Tiffany को कहता है कि अगर तुम वापस इंसान के शरीर में जाना चाहती हो तो मेरी बात मान लो। वापस से इंसान के शरीर में जाने के लिए उन दोनों को एक लॉकेट चाहिए था जो Tiffany के मरे हुए बॉयफ्रेंड का था। उसकी डेड बॉडी तो काफ़ी दूर बरीड थी। दोनों ड्राइव तो नहीं कर सकते थे, इसलिए उन्हें कोई चाहिए था जो उन दोनों को ड्राइव करके उस डेड बॉडी के पास ले जाए। डॉल Tiffany अब जेसी को कॉल करती है और उसे कहती है कि मेरे घर में दो डॉल्स पड़ी हुई हैं, उन दोनों को एक जगह पहुंचा दो, जिसके बदले में तुम्हें थाउज़ेंड डॉलर्स दूँगी। जेसी पैसों का सुन के मान जाता है। शाम को Tiffany के घर से वो डॉल्स उठा लेता है क्योंकि उसे तो उन डॉल्स की सच्चाई नहीं पता थी। वो ड्राइव करके वहाँ से चला जाता है। रास्ते में वो जेड के घर रुकता है और उसे शादी के लिए पूछता है। वो जेड से कहता है कि तुम्हारी फैमिली हमारे रिश्ते के लिए नहीं मानती, तो हमें खुद ही भाग के शादी कर लेनी चाहिए। जेड मान जाती है और अपने घर से अपना सामान लेने चली जाती है। जेड के अंकल ये सब देख रहे थे। वो नहीं चाहते थे कि जेड भाग कर शादी कर ले। वो चुपके से कुछ ड्रग्स जेसी की गाड़ी में छुपा देते हैं ताकि पुलिस रास्ते में दोनों को पकड़ सके। ये सब Tiffany और Chucky देख लेते हैं। प्लान के मुताबिक जेड और जेसी की गाड़ी को रास्ते में पुलिस रोक लेती है और पुलिस इंस्पेक्टर को गाड़ी में से ड्रग्स मिल जाते हैं। पुलिस इंस्पेक्टर दोनों को अरेस्ट कर लेते हैं। Tiffany और Chucky को ये देखकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था कि उनके सफ़र में ये रुकावट आ रही थी। पुलिस इंस्पेक्टर जेड के अंकल से बात करने के लिए अपनी गाड़ी में जाता है तो Chucky चुपके से उसकी गाड़ी को आग लगा देता है, जिससे गाड़ी ज़ोर से फट जाती है और वो पुलिस ऑफिसर मर जाता है। जेड और जेसी ये देखकर घबरा जाते हैं और वहाँ से वैन लेकर भाग जाते हैं। दोनों बहस करने लगते हैं और एक दूसरे पर इस धमाके का कसूर लगाते हैं। दोनों फिर एक चर्च पर पहुँच जाते हैं और एक दूसरे से शादी कर लेते हैं। कार में Tiffany और Chucky गाने सुन रहे थे। Tiffany को भी दुल्हन बनने का ख्वाब दिख रहा था। जेड और जेसी फिर एक होटल रूम में ठहरते हैं। वहाँ पर एक कपल आ जाता है और उन्हें बातों में लगाकर उनसे पैसे चुरा लेता है। ये सब कुछ Tiffany ने देख लिया था। वो कपल वापस अपने कमरे में जाकर पैसे गिनने लगते हैं। Tiffany और Chucky इस कपल के रूम में जाते हैं जहाँ Tiffany दीवार पे लगा शीशा तोड़ देती है।
जिससे ये कपल एकदम से मर जाता है। शीशे के टुकड़ों की वजह से इस कपल में से काफी खून बहता है, जिसको देखकर Chucky काफी इम्प्रेस हो जाता है। वो अब Tiffany को पसंद करने लगा था। Chucky उस कपल की डेड बॉडी से एक वेडिंग रिंग निकालता है और Tiffany को पहना देता है। Tiffany भी ये देखकर काफी खुश हो जाती है, जिसकी वजह से उसकी आंखों से खुशी के आंसू निकलते हैं और दोनों डॉल्स एक दूसरे को किस करते हैं और होटल रूम में इंटीमेट होते हैं। अपने कमरे में जेड और जेसी काफी परेशान थे उस पुलिस इंस्पेक्टर की मौत को लेके। जेसी अपने दोस्त को फोन करता है तो उसे पता चलता है कि उन दोनों के पीछे पुलिस लगी हुई है। सुबह रूम सर्विस वाली लेडी उस कपल के रूम में आकर उनकी डेड बॉडीज को देखती है और जोर से चिल्लाती है। ये देखकर सब काफी डर जाते हैं। जेड और जेसी होटल से अपना सामान लेकर फौरन निकल आते हैं। जेसी का दोस्त भी उनसे मिलने आता है। वो जेड और जेसी को बताता है कि तुम दोनों को पुलिस ढूंढ रही है, तुम दोनों पे पुलिस इंस्पेक्टर के मर्डर का इल्जाम है। वो जेसी से कहता है कि उसे पूरा विश्वास है उन दोनों पे कि वो ऐसा कुछ कर ही नहीं सकते हैं, मगर तभी वो गाड़ी में जेड के अंकल की डेड बॉडी देखता है। ये देखकर वो घबरा जाता है और उनकी गन को निकालकर जेड और जेसी पे तान लेता है। उसे लगता है कि जेड और जेसी ने इस पुलिस ऑफिसर को मारा है। यहाँ पर Tiffany और Chucky भी अपने आप को रिवील कर देते हैं और उस दोस्त पे गन तान लेते हैं। दोनों डॉल्स को जिंदा देखकर वो दोस्त घबरा कर वैन से भाग जाता है, मगर हाईवे पे तेज आता ट्रक उससे कुचल देता है और उसके टुकड़े टुकड़े कर देता है। Chucky अब Tiffany को वैन चलाने का कहता है। दोनों डॉल्स अब जेड और जेसी को सारी सच्चाई बता देती हैं। वो फिर ये वैन छोड़कर एक नई वैन चुरा लेती हैं, जिसमें एक छोटा किचन भी था। Chucky और Tiffany ने बंदूक के डर से जेड को बांध दिया था और जेसी को गाड़ी चलाने का बोला था। नई वैन में Tiffany Chucky के लिए खाना भी बनाती है। खाने के बर्तन को लेकर Tiffany और Chucky में बहस शुरू हो जाती है कि ये बर्तन कौन धोएगा। जेड इस बात का फायदा उठाती है और Tiffany को किक करके ओवन में बंद कर देती है। जेसी Chucky को विंडो से बाहर फेंक देता है, मगर Chucky जेसी पे शूट कर देता है। मगर जेड और जेसी बच जाते हैं। ओवन में बंद Tiffany अब जल चुकी थी। वो बाहर आकर जेड से बदला लेने के लिए उस पे हमला करती है, मगर जेसी जेड को Tiffany से बचाकर वहाँ से ले जाता है। बाहर Chucky जेड को बंदूक की नोक पर एक कब्रिस्तान ले जाता है। अब उसे वो लॉकेट चाहिए था जिसकी वजह से वो वापस इंसान के शरीर में आ सके। जेसी Tiffany को वहाँ पर ले आता है और Chucky को धमकी देता है कि वो Tiffany को मार देगा, मगर Chucky कहता है कि मुझे Tiffany की कोई जरूरत नहीं। Chucky जेड पर एक नाइफ फेंकता है, मगर उस नाइफ के सामने जेसी खुद आ जाता है, जिसकी वजह से वो जख्मी पड़ जाता है। Chucky उन दोनों को बांध देता है। Chucky के हाथ में लॉकेट था और वो मंत्र पढ़ के अपने आप को बदलने वाला था। Tiffany भी होश में आ जाती है। जेड और जेसी का प्यार देखकर उसे एहसास होता है कि उन दोनों ने गलत किया। Tiffany Chucky के पास जाती है और उसे किस करते हुए चाकू मार देती है। Chucky और Tiffany लड़ने लग जाती हैं। दोनों वहाँ एक दूसरे को मारने की कोशिश करते हैं, मगर Chucky Tiffany के सीने में नाइफ मारता है और वो मर जाती है। यहाँ पर एक पुलिस ऑफिसर भी पहुँच जाता है। जैसी Chucky को उसी कब्र में धक्का दे देता है। जेड और जैसी Chucky पे कई गोलियाँ चलाते हैं जिससे वो मर जाता है। Chucky के आखिरी लफ्ज थे कि मैं वापस जरूर आऊंगा। वो पुलिस ऑफिसर जेड और जैसी को घर भेज देता है क्योंकि दोनों मासूम थे। वो ऑफिसर Tiffany की डेड बॉडी को देख रहा था कि उसके अंदर से एक बच्चा निकलने लगता है। वो खून से भरा था और काफी डरावना था। ये बच्चा पुलिस ऑफिसर पे हमला करके उसे मार देता है, जिस पर मूवी एंड हो जाती है। ये बच्चा हम जरूर मूवी के अगले पार्ट में देखेंगे क्योंकि Chucky के आखिरी लफ्ज ही बदला लेने के बारे में थे। तो ये बच्चा भी Chucky की शक्ल में दोबारा पैदा होकर अपने बाप का बदला लेगा और क्या ये अपने बाप से ज्यादा खूनखार होगा? इसके लिए
आप इसका next part seed of Chucky हमारे दूसरे चैनल movies at glance पर देख सकते हैं। Thank you for watching.